जय हिंद दोस्तों, इस नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। तो इस वीडियो lecture में हम लोग बात करने वाले हैं 8051 microcontroller के pin diagram के बारे में, ठीक है। बहुत डीपली हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 8051 microcontroller के एक एक पिन के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। टोटल आपके 40 पिन होते हैं, उन 40 पिन के बारे में हम लोग बात करेंगे कि एक एक पर्टिकुलर जो पिन है उसका काम क्या होता है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी इस वीडियो lecture में। तो इस वीडियो lecture को पूरा देखिएगा, आपको बहुत सारा नॉलेज इस वीडियो से मिलने वाला है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। सबसे पहले हम लोग 8051 microcontroller के pin diagram को आप फिगर में देख सकते हैं, यही होता है आपका पिन, ठीक है। आप देखेंगे तो डुअल कोर होता है, डुअल लाइन इन पैकेज होता है। जो आपका microcontroller होता है डुअल लाइन इन पैकेज होता है। इधर आपको मिलेगा 40 पिन, एक साइड भी मिलेगा आपको 40 पिन, ठीक है। यहाँ से हम लोग काउंट करते हैं, इधर से यहाँ पे इस तरह से जहाँ पे रहेगा इधर से हम लोग काउंट करते हैं, ठीक है। तो आप देखेंगे कि 40 पिन आईसी होता है जो आपका 8051 microcontroller है, ठीक है। 40 पिन आईसी होता है। चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं कि इसमें 4 पोर्ट होता है। मैंने आपको पहले इसके पहले वीडियो में बताया था कि जो आपका 8051 microcontroller होता है उसमें 4 पोर्ट होते हैं, पोर्ट 0, पोर्ट 1, पोर्ट 2, पोर्ट 3, ठीक है। 3 या 4 आपके पोर्ट होते हैं। अब यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं। आप देखेंगे तो यहाँ से 1 से लेके 20 तक इधर है, फिर 21 से लेके 40 तक इधर है, ठीक है। इस तरह से आपको याद रखना है। अब देखते हैं हम लोग कि जो 20 नंबर पिन है वहाँ पे ग्राउंड है, और जो 40 नंबर पिन है वो वीसीसी है, वहाँ पे हम लोग पावर सप्लाई अप्लाई करते हैं plus 5 volt DC power supply, ठीक है। तो इन दोनों का आप लोग याद रखिएगा कि जो पिन नंबर 20 है, पिन नंबर 20 है वो ग्राउंड है, और पिन नंबर जो 40 है वो है वीसीसी प्लस 5 वोल्ट, यहाँ से हम लोग पावर सप्लाई अप्लाई करते हैं, ठीक है ना। चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं कि जो आपका पिन नंबर 1 से लगाए 8 तक है, ठीक है, ये है आपका पोर्ट 1, और यहाँ पे जो पिन नंबर 9 है ये है आपका रीसेट, ठीक है, आर एस टी पिन है, रीसेट पिन है। इसके बाद पिन नंबर 10 से लगाए 17 तक, ठीक है, पिन नंबर 10 से लगाए 17 तक ये आपका पोर्ट 3 है। पोर्ट 3 में आपको देखने को मिलेगा कि जो पिन नंबर आपका 10 है वो आपका है आर एक्स डी, ठीक है। आर एक्स डी क्या होता है, रिसीव डेटा, और ट्रांसमिटेड डेटा है आपका T X D, pin number 11 है, ठीक है। पिन नंबर 12 और पिन नंबर 13 आपका क्या है, इंटरप्ट है। पिन नंबर 14 और पिन नंबर पन-, 15 जो है वो आपका है timer T V zero T one, और आपका रीड ऑपरेशन है और यहाँ पे देखेंगे राइट ऑपरेशन है, डब्ल्यू आर राइट ऑपरेशन है, और आर डी जो है रीड ऑपरेशन है, ठीक है। यहाँ पे है पिन नंबर अट्ठारह पे आपका X T A L two और पिन नंबर उन्नीस पे आपका X T A L one, ठीक है। बीस नंबर आपका क्या है, ग्राउंड है। इक्कीस से लगाए आपका अट्ठाईस तक, ठीक है, इक्कीस से पिन नंबर इक्कीस से लगाए अट्ठाईस तक आपका पोर्ट दो है, ठीक है, पोर्ट दो है जो होता है आपका आठों जो बीट है, आठों जो पिन है, यहाँ पे होता है आपका एड्रेस बस, ठीक है। ए एट से लगाए ए फिफ्टीन तक अपर जो एड्रेस बस होता है, जो हायर एड्रेस बस होता है, वो पोर्ट नंबर टू पे होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका जो पोर्ट है, वो आपका जो पिन है वो पिन नंबर उनतीस, पिन नंबर उनतीस पे क्या है, P S E N L है, ठीक है। फिर पिन नंबर तीस पे क्या है आपका, ए एल ई है, एड्रेस लैच इनेबल है। फिर आपका पिन नंबर इकतीस पे क्या है, ई ए है, एक्सटर्नल एक्सेस है, ठीक है। फिर यहाँ से पिन नंबर बत्तीस से पिन नंबर उनतालीस तक, पिन नंबर बत्तीस से पिन नंबर जो आपका उनतालीस है वहाँ पे आपका पोर्ट जीरो है, ठीक है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एड्रेस और डेटा बस दोनों, तो ए डी जीरो से लगाए ए डी सेवन तक, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पोर्ट जीरो में एड्रेस डेटा बस, ठीक है। तो इस तरह से इसका pin diagram होता है। एक एक पिन के बारे में हम लोग बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं, बहुत अच्छे से आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी, एक एक चीज़ें, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम लोग इसके pin diagram के बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में हम लोग देखते हैं। 8051 microcontroller is 40 pin dual line dual in line integrated circuit, ठीक है। मैंने आपको बताया है कि जो आपका 8051 microcontroller है वो 40 पिन आईसी है जो कि डुअल इन लाइन पैकेज में उपलब्ध होता है, ठीक है, अवेलेबल होता है। एक प्रकार की ऐसी आईसी जो दो लाइनों में उसके जो पिन्स हैं दो, दो लाइन में हो, ठीक है, तो इसको हम लोग डुअल इन लाइन बोलते हैं, dual line line package DIP जिसको बोलते हैं शॉर्ट में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका, operates on plus five volt DC power supply. Plus five volt DC power supply पे वर्क करते हैं। जो मैक्सिमम आपके microcontroller होते हैं या फिर माइक्रो प्रोसेसर की बात करें तो प्लस फाइव वोल्ट डीसी पे वो ऑपरेट कर जाते हैं, लिखे मैक्सिमम जो होते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी आपके microcontroller या प्रोसेसर होते हैं जो इससे ज़्यादा पे ऑपरेट करते हैं, लेकिन ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा जो microcontroller होगा या फिर माइक्रो प्रोसेसर होगा वो प्लस फाइव वोल्ट पे ही ऑपरेट करने लगते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका पॉइंट है, it has four eight pins I O port.
Port zero, port one, port two, port three. इस तरह से आपका जो 8051 microcontroller है उसमें चार आपके पोर्ट्स होते हैं। पोर्ट जीरो होता है, पोर्ट वन होता है, पोर्ट टू होता है, पोर्ट थ्री होता है, ठीक है। तीन तरह के इसमें पोर्ट होते हैं, चार तरह के पोर्ट होते हैं इसमें। चलिए नेक्स्ट आपका पॉइंट है, each port needs eight pins, so there are thirty two pins in eight zero five one microcontroller which are used by I O ports. तो आईओ पोर्ट्स के रूप में हम लोग किसका यूज, कितने पिन का यूज करते हैं, बत्तीस पिन का यूज करते हैं, क्योंकि आपका जो आईओ पोर्ट्स है कितने हैं, आपके चार हैं, और चारों के में कितने कितने पिन्स हैं आपके आठ आठ हैं, तो आठ चौक बत्तीस, बत्तीस पिन हम लोग टोटल यूज़ करते हैं एज ए आईओ पोर्ट के रूप में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम जो चलते हैं आगे, अगला पॉइंट हम लोगों का, the remaining eight pins are ground, VCC, reset, E A, L E होता है, पी एस एन होता है, फिर आपका एक्स टी एल वन होता है, एक्स टी एल टू होता है, ठीक है। जो बत्तीस पिन है उसके अलावा जो पिन है ये आपके आठों पिन है इसके अलावा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं आगे, वीसीसी। वीसीसी क्या होता है, जहाँ से हम लोग पावर सप्लाई देते हैं microcontroller को। पिन नंबर चालीस है आपका VCC, to provide plus five volt DC power supply to chip. जो आपका इंटीग्रेटेड चिप है, जो सर्किट है, आईसी जो है, उस पर हम लोग plus five volt DC power supply करते हैं इस पिन से, वीसीसी पिन से। पिन नंबर कितना है आपका, फोर्टी है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, X T A L one pin number उन्नीस है, X T A L two pin number अट्ठारह है, ठीक है। एक्स टी ए एल जो वन है ये पिन नंबर उन्नीस है, और X T A L two जो है वो पिन नंबर अट्ठारह है। और इसका काम क्या होता है, eight zero five one microcontroller has on chip oscillator but required external clock to run it. तो हमने पहले ही बात किया है कि जो eight zero five one microcontroller होता है उस पर ऑन चिप ऑसिलेटर लगे होते हैं, ठीक है। लेकिन इसको रन करने के लिए, इसको ऑपरेट करने के लिए बाहर से क्लॉक देना ज़रूरी होता है, एक्सटर्नल क्लॉक की इसकी रिक्वायरमेंट होती है जो आपका microcontroller है eight zero five one microcontroller, ठीक है। इसको वर्क करने के लिए, इसको ऑपरेट करने के लिए एक्सटर्नल क्लॉक की ज़रूरत होती है। चलिए इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, उसके लिए भी कुछ काम होता है, जैसे आपका for this an external quartz crystal is connected to the pins X T A one and X T A one two along with two thirty picofarad capacitor. तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक्सटर्नली जो आपका pin number X T A L one है और X T A L two है उसके बीच में हम लोग एक क्रिस्टल लगा देते हैं, क्वार्ट्ज क्रिस्टल लगा देते हैं, ठीक है। एक्सटर्नल से एक्सटर्नल हम लोग क्वार्ट्ज क्रिस्टल लगा देते हैं और फिर कनेक्ट कर देते हैं। और इन यहाँ पे हम लोग दो कैपेसिटर को भी देखने को मिलता है, दो कैपेसिटर आपका थर्टी पिको फैरेड का दो कैपेसिटर भी लगा देते हैं। इस तरह से हम लोगों को क्लॉक मिल जाता है एक्सटर्नली, ठीक है। और जो हमारा Microcontroller है वो वर्क करना स्टार्ट कर देता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपका X T A L two है, X T A L one है, इसके बीच में हमने एक क्वार्ट्ज क्रिस्टल को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब हम लोग को इसके थ्रू मिल जाएगा क्या, क्लॉक पल्स, जिससे कि जो Microcontroller है वो ऑपरेट होना शुरू कर दे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग चलते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट है आपका रीसेट। पिन नंबर कितना है, उन्नीस। रीसेट का जो पिन नंबर है वो क्या है, उन्नीस है, जिसको शॉर्ट में आर एस टी बोलते हैं, ठीक है। चलिए, this pin this pin is used by the programmer to reset the microcontroller. Microcontroller को रीसेट करने के लिए हम लोग पिन नंबर नाइन का यूज़ करते हैं। कौन यूज़ करता है, प्रोग्रामर यूज़ करता है, हम लोग यूज़ करते हैं। जो प्रोग्राम कर किया करता है Microcontroller का, वही इस पिन का यूज़ करता है आपका जो Microcontroller है उसको रीसेट करने के लिए, ठीक है। तो जो रीसेट पिन है वो कितना है आपका, पिन नंबर नौ। नेक्स्ट पॉइंट है आपका activating this pin stop all the activities of the microcontroller. जब हम लोग जो आर आर एस टी पिन है उस पर हम लोग वन अप्लाई कर देंगे, इसको एक्टिवेट कर देंगे, ठीक है, तो क्या होगा, सारा जो एक्टिविटी होता रहेगा, जो हो रहा होगा Microcontroller में, वो स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। जो भी आपकी वर्क कर रहा होगा Microcontroller, जो भी एक्टिविटीज़ हो रहा होगा इस पिन के थ्रू, वहाँ पे वो स्टॉप हो जाएगा, सारे आप एक्टिविटीज़ जो Microcontroller का है वो स्टॉप हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसको रीसेट मैंने कर दिया। चलिए, and also will come all value in the register to be lost. और जो भी आपके रजिस्टर है उसमें जो भी वैल्यू है वो सारा क्या हो जाता है, लॉस्ट हो जाता है, समाप्त हो जाता है, ठीक है। चलिए इसके बाद अगला जो आपका पिन आता है वो है ई ए। ई ए पे बार है, इसका मतलब आपको समझना होगा, ठीक है। जैसे आपका आर एस टी है, इस पे जब हम लोग वन अप्लाई करेंगे तो फिर ऑन होगा, ठीक है। अगर ई ए है, ई ए मतलब ई ए पे बार है, ई ए बार मतलब क्या है कि ये एक्टिव लो सिग्नल है, ठीक है। जीरो जब हम इस पे अप्लाई करेंगे तो ये ऑन होगा। जब भी किसी पिन पे बार आए तो उसका मतलब है कि वो एक्टिव लो पिन है, उस पर जब हम लोग जीरो अप्लाई करेंगे तो एक्टिवेट होगा या फिर ऑन होगा वो पिन, ठीक है। इस तरह से आप समझ सकते हैं। अगर किसी पे बार नहीं है, जो भी पिन है, जो भी पिन का नाम है उस पर अगर बार नहीं है तो उसका मतलब है वो एक्टिव हाई सिग्नल है, ठीक है, एक्टिव हाई पिन है। उस पर हम लोग जब वन अप्लाई करेंगे तब वो एक्टिवेट होगा, ठीक है। चलिए ये क्या होता है, ये होता है आपका एक्सटर्नल एक्सेस होता है, ठीक है, एक्सटर्नल एक्सेस होता है जो कि एक्टिव लो सिग्नल है एक। It stand for external access and it is active low pin, ठीक है, एक्टिव लो पिन होता है आपका ये जो ये पे बार है। पिन नंबर कितना है आपका, इकतीस है। इस बात को याद रखिएगा, पिन नंबर इकतीस क्या है आपका, ई ए पे बार है, ठीक है, इंटरनल एक्सटर्नल एक्सेस है, एक्सेस। चलिए इसके बारे में और समझते हैं किस लिए हम इस पिन का यूज़ करते हैं। तो this pin will be used for external और इंटरनल चिप रोम सिलेक्शन। तो आपका जो इंटरनल चिप होता है, जो रोम होता है, ठीक है, या फिर एक्सटर्नल जो रोम होता है, उसके सिलेक्शन के लिए हम लोग ई ए का यूज़ करते हैं। ई ए जो आपका पिन है, ई ए पे जो बार पिन है, इसका यूज हम लोग किस लिए करते हैं, जो आपका इंटरनल रोम है या फिर एक्सटर्नल रोम है उसके सिलेक्शन के लिए करते हैं कि किस हम किस अगर हम लोग का इंटरनल का यूज़ करना है या फिर एक्सटर्नल का, एक्सटर्नल जो रूम है उसका यूज़ करना है, तो कौन कैसे डिसाइड करेंगे कि किसका यूज़ करना है, कैसे हम लोग यूज़ करेंगे, तो ई ए पिन से हम लोग यूज़ करेंगे, ठीक है। चलिए, when E A equal to 1, it indicate that the program code is stored in internal 4 K, K, K B on chip ROM. तो अगर ई ए इक्वल टू वन होगा, ठीक है, ई ए पे बार है, ठीक है, इसका मतलब एक्टिव लो सिग्नल है, तो यहाँ पे अगर वन है तो इसका मतलब ये है कि जो ऑन चिप रोम है, जो इंटरनल रोम है, उस पे डेटा स्टोर होगा, ठीक है। जो प्रोग्राम है या फिर जो डेटा है, जो कोड है, वो कहाँ पे स्टोर होगा, तो जो आपका इंटरनल रोम है वहाँ पे स्टोर होगा, ये इंडिकेट करता है। अगर इसी के जगह पे अगर जीरो हो जाए, जो आपका ई ए है, ठीक है, ई ए जो है जीरो हो जाए, तो आपका जो एक्सटर्नल रोम है, ठीक है, जो बाहर से हम लोग रोम लगाए हैं उसमें डेटा जो प्रोग्राम है स्टोर होगा, ठीक है, जो प्रोग्राम है, जो प्रोग्राम कोड है वो स्टोर होगा। तो यही दोनों चीज़ इंडिकेट करता है। अगर ई ए का वैल्यू जीरो है तो फिर आपका एक्सटर्नल रोम में डेट जो आपका प्रोग्राम है स्टोर होगा। अगर इसी का वैल्यू वन है तो आपका जो इंटरनल रोम है उसमें जो प्रोग्राम है वो स्टोर होगा, ठीक है। चलिए यही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको देख लीजिएगा। When E A पे bar equal to zero, it indicate the program code is stored in the external ROM. तो मैंने आपको बता दिया है कि ई ए इक्वल टू अगर जीरो होगा तो जो प्रोग्राम होगा एक्सटर्नल रोम में क्या होगा, स्टोर होगा, ठीक है। चलिए, in this case the on chip ROM will not be used but only external ROM. तो इस केस में अगर ई ए इक्वल टू जीरो है, ठीक है, ई ए पे जो बार है इक्वल टू जीरो है, तो इस, इस केस में क्या होता है, ओनली जो एक्सटर्नल रोम होता है वही आपका यूज होता है, जो ऑन चिप रोम होता है इसका यूज नहीं होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, the address range zero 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 H से एफ एफ एच तक। इसका जो एड्रेस रेंज होता है कहाँ से कहाँ तक होता है, जीरो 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 एच से एफ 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 एच तक होता है। चलिए अब हम लोग देखते हैं, यहाँ पे देखेंगे तो आपका ये है आपका इंटरनल एक्सटर्नल मेमोरी है, ये आपका क्या है इंटरनल रोम है, ठीक है, ये आपका एक्सटर्नल मेमोरी है। तो यहाँ पे देखेंगे कि जो आपका इंटरनल रोम है उसका जो एड्रेस होता है जीरो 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 एच से जीरो एफ एफ एच तक होता है, और ये जो आपका एक्सटर्नल मेमोरी है वो होता है आपका वन जीरो जीरो एच से एफ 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 एच तक होता है। अगर इन्हीं दोनों को हम लोग मिला दिया जाए तो आपका यही टोटल हो जाएगा। यहाँ पे देखेंगे तो आपका हो जाएगा जीरो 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 एच से एफ एफ एच तक हो जाएगा। यहाँ पे क्या होता है, जब ई ए पे बार वन होता है तो इसको इसको सिलेक्ट करता है, ठीक है। जब ई ए पे बार होता है इक्वल टू जीरो होता है तो इसको सिलेक्ट करता है, ठीक है। अगर ई ए पे बार इक्वल टू जीरो है, ठीक है, जो पिन नंबर है आपका ई ए पे बार, इस पे जब जीरो होगा, जीरो अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, इसका जो एड्रेस हो जाएगा कहाँ से कहाँ तक हो जाएगा, जीरो जीरो एच से एफ एफ एच तक होगा। और यहीं पे जब वैल्यू होगा वन, ई ए पे जो बार है उसका वैल्यू वन होगा, तो इसका एड्रेस कहाँ से कहाँ तक हो जाएगा, आपका इंटरनल रोम के लिए जीरो जीरो एच से जीरो एफ एफ एच तक हो जाएगा। एक्सटर्नल मेमोरी के लिए यहाँ पे हो जाएगा वन जीरो जीरो एच से एफ एफ एच तक होता है, क्योंकि इसका जो एड्रेस होता है, ठीक है, और चौंसठ के होता है इसका एड्रेस, क्योंकि आठ बिट का आपका रजिस्टर है। जो आपका Microcontroller है एट बिट का Microcontroller है, यानी कि टू पे पावर एट, इसका वैल्यू जब हम निकालेंगे तो कितना हो जाएगा चौंसठ, ठीक है। तो चौंसठ के का इसमें होता है एड्रेस। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पॉइंट क्या है। In the in this case when E A equal to zero the pin of port zero and port two will be used as address bus for communication with external memory. तो अगर ई ए पे बार जो जीरो है वो इस केस में क्या होगा कि जो पोर्ट वन है और पोर्ट टू टू है, ठीक है, इसके जो पिन्स होंगे उसका यूज़ किया जाएगा एज ए एड्रेस बस। जो पिन, जो आपका पोर्ट नंबर जीरो है, पोर्ट नंबर टू है, इसका यूज़ किस किस लिए किया जाएगा, एड्रेस बस के यूज़ के लिए किया जाएगा, ठीक है। एक्सटर्नल मेमोरी से कम्युनिकेशन के लिए हम लोग एक्स्ट्रा जो आपका एड्रेस बस है उसका यूज़ कर पाएंगे। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं P S E N pin. Pin number उनतीस के बारे में हम लोग बात करते हैं, twenty nine, pin number twenty nine P S E N, ये भी आपका क्या है, एक्टिव लो सिग्नल है, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, program stable enable, P S E N, ठीक है। पी एस मतलब क्या होता है, प्रोग्राम, पी मतलब होता है प्रोग्राम, एस मतलब होता है स्टोर, ई एन मतलब होता है इनेबल, ठीक है। तो प्रोग्राम स्टेट आपका स्टोर इनेबल, पिन नंबर उनतीस है। तो it stand for program store enable and it is active low control signal. तो आपका पिन नंबर उनतीस जो है क्या है आपका एक्टिव लो सिग्नल है, क्योंकि उस पर बार है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका, this pin is use to enable data reading from external ROM. External ROM से डेटा रीडिंग के लिए डेटा को इनेबल करने के यूज़ में आता है, ठीक है। एक्सटर्नल अगर हम लोग रोम का यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ से डेटा को रीड करने के लिए इसको इनेबल करना ज़रूरी है। इनेबल करने के लिए हम लोग इसका यूज़ करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका, आपका है P S E N is connected to O E output enable pin of ROM chip. तो रोम चिप का एक पिन होता है आपका आउटपुट इनेबल ओ ई, तो ओ ई पिन से कनेक्ट होता है आपका जो पी एस ई एन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम पिन देखते हैं। अगला जो पिन है आपका ए एल ई है, एड्रेस लैच इनेबल, ठीक है। एड्रेस लैच इनेबल जो पिन है वो कितना है, पिन नंबर थर्टी है, तीस है। पिन नंबर तीस कौन सा आपका ए एल ई है, एड्रेस लैच इनेबल। तो when the 8051 microcontroller is connected to external memory, the pin of port zero provides both address and data from external memory. तो अगर हम लोग बात कर रहे हैं 8051 microcontroller में, तो अगर एक्सटर्नल मेमोरी कनेक्टेड है, ठीक है, तो क्या होगा, जो जीरो होगा, जो आपका पोर्ट जीरो होगा, उसके जो पिन होंगे वो प्रोवाइड करेंगे एड्रेस और डेटा दोनों प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। एड्रेस बस और एड्रेस और डेटा दोनों प्रोवाइड करेंगे एक्सटर्नल मेमोरी के लिए। अगर जो ये आपका 8051 microcontroller से एक्सटर्नल मेमोरी कनेक्टेड है तो पोर्ट जो जीरो होगा वो प्रोवाइड करेगा आपको जो एड्रेस है और डे-, जो डेटा है दोनों, ठीक है, एक्सटर्नल मेमोरी के लिए। चलिए नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, अगला पॉइंट देखते हैं। A L E pin used for demultiplexing of the address and data. Address और डेटा की को डीमल्टीप्लेक्स करने के लिए हम लोग ए एल ई पिन का यूज करते हैं, ठीक है। एड्रेस लैच इनेबल, इसका मतलब ही होता है कि एड्रेस जो आपका डेटा है उससे एड्रेस को अलग कर दिया जाए, ठीक है। अगर कोई ऐसा समय आ जाए कि जो आपका ए डी, ठीक है, ए डी जीरो से ए डी जो सेवन है उसमें से अगर हम लोग को एड्रेस को अलग करना है तो किसका पिन का यूज़ करेंगे, एड्रेस लैच इनेबल पिन का यूज़ करेंगे और आपका एड्रेस जो बस है वो अलग हो जाएगा, ठीक है। तो एड्रेस और डेटा के लिए, डे-, डेटा के डीमल्टीप्लेक्सिंग के लिए हम लोग किसका यूज़ करते हैं, ए एल ई पिन का यूज़ करते हैं, एड्रेस लैच इनेबल पिन का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो one A L E equal to zero, address is present on port zero, ठीक है, and it will enable to, uh, external latch I C seven four L S three seven three to store the lower address, lower order address. तो यहाँ पे अगर ए एल ई का वैल्यू जो है वन है तब क्या होगा, एड्रेस जो होगा पोर्ट जीरो पर प्रेजेंट होगा, ठीक है। जो एड्रेस होगा आपका किस पे होगा, पोर्ट जीरो पे होगा। और ये आपका जो एक्सटर्नल आपकी लैच आईसी हम लोग यूज़ करेंगे चौहत्तर एल एस तीन सौ तिहत्तर, इसको इनेबल करेगा। किस लिए इनेबल करेगा, जो आपका लोअर आर्डर एड्रेस है, मतलब ए जीरो से लगाए ए सेवन तक, ये होता है आपका लोअर आर्डर एड्रेस। और आपका जो आपका एट ए एट से लगाए ए फिफ्टीन तक होता है, ये होता है आपका हायर आर्डर एड्रेस। तो आपका जो लोअर आर्डर एड्रेस है उसको स्टोर कर देगा। कौन सा, कौन स्टोर करेगा, तो आपका जो आईसी यूज हो रहा है, ठीक है, एक्सटर्नल लैच आईसी जो है चौहत्तर एल एस तीन सौ तिहत्तर, इसको आपको स्टोर कर देगा जो आपका लोअर आर्डर एड्रेस होता है, ठीक है। चलिए यहीं पे हम लोग दूसरा कंडीशन देखते हैं। जब ए एल ई की वैल्यू जीरो रहेगा तो डेटा प्रेजेंट रहेगा पोर्ट जीरो पर, ठीक है। जो आपका डेटा है वो कहाँ पे प्रेजेंट रहेगा, पोर्ट जीरो पे रहेगा। सो लैचिंग जो होगा वो डिसेबल हो जाएगा, ठीक है, डिसेब डिसेबल्ड हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पोर्ट जीरो के बारे में, ठीक है। पोर्ट जीरो क्या होता है इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो पोर्ट जीरो जो होता है पिन नंबर उनतालीस से बत्तीस, ठीक है, पिन नंबर आपका बत्तीस से उनतालीस तक कितना है आपका पोर्ट आपका जीरो है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो it is an eight pin by आपका bi directional I O port connected with the external ten K register. तो एक्सटर्नल टेन के रजिस्टर से कनेक्ट होता है आपका जो पोर्ट जीरो होता है, ठीक है। इसका कोई स्पेशल काम नहीं होता है, इसका सिर्फ आपका एड्रेस और डेटा बस का काम होता है, ठीक है। देन अगला हम लोग देखते हैं क्या काम है, सारी चीज़ें आपको कंफर्म हो जाएंगी। This pin is used as general I/O pins, also called open drain. तो आपका जो जनरल आईओ पिन्स है जिसको पोर्ट जीरो बोल रहे हैं, ठीक है, पोर्ट जो जीरो है उसको क्या हम लोग बोलते हैं, ओपन ड्रेन भी बोलते हैं। कभी-कभी आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है कि आपका जो पोर्ट जीरो है इसको किस नाम से जानते हैं, तो इसको क्या नाम से जानते हैं, open drain, drone, open drain नाम से जानते हैं, ठीक है। चलिए, when external pins are connected, these pins are used to provide both address and data to communicate the external memory. तो अगर हम लोग एक्सटर्नल पिन्स कनेक्ट किए हुए हैं, जब हम लोग एक्सटर्नल पिन्स कनेक्ट किए हुए हैं तो इस ये सारे जो आपके पिन्स हैं, पोर्ट जीरो जो है वो यूज किया जाएगा एड्रेस और डेटा को कम्युनिकेट करने के लिए एक्सटर्नल मेमोरी से, ठीक है। एक्सटर्नल मेमोरी के साथ डेटा या फिर एड्रेस को या फिर दोनों को कम्युनिकेट करने के लिए प्रोवाइड होता है, ठीक है। ये सारे पिन जो आपके पोर्ट जीरो में जो सारे पिन है उसका यूज़ किया जाता है एड्रेस और डेटा के लिए, ठीक है, एक्सटर्नल मेमोरी से कम्युनिकेशन के लिए। And A L E pin is use to demultiplexing the address data at this port. तो आपका ए एल ई पिन जो होता है इसके नीचे आपको देखने को मिलेगा ए एल ई पिन होता है। तो ए एल ई पिन का इसी पोर्ट में हम लोग यूज़ करते हैं, जो एड्रेस है या फिर जो डेटा है इसकी डीमल्टीप्लेक्सिंग के लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं। एड्रेस को अगर अलग करना है, डीमल्टीप्लेक्स करना है, तो हम लोग इसका यूज़ करेंगे, ए एल ई पिन का यूज़ करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, during data transfer between C P U and external memory. जब हम लोग डेटा ट्रांसफ़र करते हैं सी पी यू और एक्सटर्नल मेमोरी के बीच में, तो इस समय क्या होता है, port zero gives least significant byte of address. तो क्या होता है कि जो पोर्ट जीरो होता है वो ए जीरो से लगा है ए सेवन तक, ठीक है, जो लोअर आर्डर सिग्निफिकेंट बाइट है एड्रेस का, ठीक है, जो लोअर आर्डर है एड्रेस का वही आपको देता है पोर्ट जीरो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देख-, देखते हैं पोर्ट वन। पोर्ट वन का क्या काम है और कितने कितने पिन है इसमें। तो पोर्ट जो वन है उसमें भी आपको आठ पिन देखने को मिलेगा। पिन नंबर वन से लगाए पिन नंबर एट तक, ठीक है। पिन नंबर वन से पिन नंबर एट तक क्या है आपका पोर्ट वन है। इसका काम क्या होता है, it is eight pin bi directional I O ports with an internal ten K ohm push pull resistor, push up resistor. तो आपका पोर्ट जो वन होता है वो eight pin bi direction I O port होता है। ये क्या होता है, इंटरनल टेन के ओम, टेन किलो ओम का पुल अप रजिस्टर का यूज़ किया जाता है, कनेक्ट होता है इससे, ठीक है। इंटरनली टेन किलो ओम का पुल अप रजिस्टर से कनेक्ट होता है आपका पिन नंबर एक से लगाए पिन नंबर आठ जो पोर्ट वन होता है, ठीक है। चलिए, it is use, it is simply used as simple I O port. तो आपका जो पोर्ट वन है उसको हम लोग as a simple I O port की तरह काम लेते हैं, इसका एज ए यूज़ करते हैं, ठीक है। जो आपका सिंपल आईओ पोर्ट है वो कौन सा होता है आपका पोर्ट वन। पोर्ट वन को as a simple I O port की तरह हम लोग वर्क लेते हैं, इसका काम लेते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका when a, when a external memory is connected. जब आपका एक्सटर्नल मेमोरी कनेक्टेड होगा then only port one is available for I O operations. तब क्या होगा, अगर आपका आईओ जो आपका एक्सटर्नल मेमोरी कनेक्टेड है तब क्या होगा, ओनली जो पोर्ट वन है वो आईओ ऑपरेशन के लिए अवेलेबल होगा, ठीक है। अगर हम लोग का एक्सटर्नल मेमोरी कनेक्ट है तभी हम लोग इस पोर्ट का यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पोर्ट टू। पोर्ट नंबर टू जो है वो पिन नंबर 21 से 28 के बीच में है, ठीक है। ये भी आपका, इसमें भी आपके एट पिन होते हैं पोर्ट नंबर टू में भी आपका। और इसका पिन नंबर कितना होता है, कहाँ से कहाँ तक होता है, पिन नंबर 21 से 28 के बीच में, ठीक है। ये होता है आपका पोर्ट टू। इसमें क्या है, it is a eight pin bi directional I O port with internal ten kilo ohm pull up resistor. तो आपका जो पोर्ट टू है ये भी आपका eight pin bi directional I O port है और इसके साथ में आपका इंटरनल टेन किलो ओम का पुलअप रजिस्टर कनेक्ट होगा, ठीक है, होगा इसके साथ में। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसके बारे में। अगला क्या है, when external memory is connected the port two is used together with port zero to provide sixteen bit address for the external memory. अगर हम लोग अपने microcontroller से eight zero five one microcontroller से कोई एक्सटर्नल मेमोरी कनेक्ट किए हैं तो उसके साथ में तो जो एक्सटर्नल मेमोरी के लिए जो एड्रेस है वो दोनों पोर्ट से हम लोग प्रोवाइड करेंगे। अगर हम लोग को सिक्सटीन बिट का एड्रेस प्रोवाइड लेना है तो हम लोग किसका यूज करेंगे, आपका पोर्ट वन और आपका पोर्ट जीरो और पोर्ट टू दोनों का यूज होगा, ठीक है। एक्सटर्नल मेमोरी से अगर हम लोग कनेक्ट किए हैं अपना जो आपका microcontroller है eight zero five one और हम लोग को चाहिए सिक्सटीन बिट का एड्रेस, ठीक है, एक्सटर्नल मेमोरी के लिए, तो हम लोग पोर्ट टू और पोर्ट जीरो ये दोनों आपके एक साथ प्रोवाइड करेंगे आपके सिक्सटीन बिट का एड्रेस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, port two provides the high order bit और most significant byte of the address. तो आपका जो पोर्ट टू होता है वो हायर आर्डर सिग्निफिकेंट बाइट को प्रोवाइड करता है। एड्रेस का जो हायर आर्डर सिग्निफिकेंट बाइट होता है, मतलब ए एट से लगाए ए फिफ्टीन तक, इस एड्रेस को हायर आर्डर जो एड्रेस होता है उसको प्रोवाइड करने का काम होता है जो पोर्ट टू होता है उसका, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, sixteen bit address during external memory communication. तो अगर हम लोग को सिक्सटीन बिट एड्रेस चाहिए कम्युनिकेशन एक्सटर्नल मेमोरी से कम्युनिकेशन के समय, तो हम लोग पोर्ट टू और पोर्ट जीरो दोनों का यूज़ करेंगे, ठीक है। आप यहाँ पे देखेंगे तो आपका जो पोर्ट नंबर टू है उसमें आपको देखने को मिलेगा ए एट से लगाए ए फिफ्टीन तक, और पोर्ट जो जीरो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पोर्ट आपका एड्रेस ए जीरो से लगाए ए सेवन तक, ठीक है। यहाँ पे क्या है आपका लोअर आर्डर एड्रेस है, ये आपका क्या है हायर आर्डर एड्रेस है। तो लोअर आर्डर जो एड्रेस होता है पोर्ट जीरो पर होता है, हायर जो आर्डर एड्रेस होता है वो कितने पे होता है, पोर्ट टू पे होता है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट हम लोग चलते हैं अगले पॉइंट पे, पोर्ट थ्री के बारे में समझते हैं। पोर्ट थ्री क्या होता है? तो it is a eight pin bi directional I O ports होता है, ठीक है। सारे जो आपके पोर्ट्स हैं वो क्या है, एट पिन के बाई डायरेक्शनल पोर्ट्स हैं। तो इसके बाद अगला पॉइंट देखते हैं, this port can be use as four for simple I O operations. तो इस पोर्ट का हम लोग यूज़ करते हैं सिंपल आईओ ऑपरेशंस के लिए, but it is mainly preferred for alternate function. इसका आईओ ऑपरेशन जो होता है सिंपल आईओ ऑपरेशन के लिए इसका यूज़ हम लोग करते ही करते हैं, इसके साथ में कुछ इसका अल्टरनेट फंक्शन भी होता है, ठीक है। जो पोर्ट थ्री है उसमें कुछ अल्टरनेट फंक्शन भी होता है। इस अल्टरनेट फंक्शन के बारे में भी हम लोग बात करेंगे क्या क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, when an external memory is connected to CPU then there port is used for. अगर एक्सटर्नल मेमोरी कनेक्टेड है सीपीयू से तो इस पोर्ट का यूज़ किया जाएगा किस लिए, control signal for external memory, serial communication के लिए, इंटरप्ट्स के लिए, टाइमर्स के इनपुट के लिए, इन सब के लिए हम लोग यूज़ करेंगे किसका, पोर्ट थ्री का, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं जो पोर्ट थ्री होता है उसका जो अल्टरनेट फंक्शन है वो क्या होता है। यहाँ पे देखेंगे इसका अल्टरनेट फंक्शन ये होता है, जो आपका पोर्ट थ्री है उसका जो पिन नंबर टेन है, ठीक है, वो क्या है आपका पी थ्री पॉइंट जीरो, जो इसका काम होता है आर एक्स डी, ठीक है, इसका नाम होता है क्या, R X D, receive data. इसी तरह से जो पिन नंबर ग्यारह है वो क्या होता है आपका alternate function T X D, ठीक है, ट्रांसमिटेड डेटा। फिर आपका पिन नंबर जो बारह है उस, उसका क्या है अल्टरनेट फंक्शन, तो आपका इंटरप्ट जीरो। पिन नंबर तेरह जो है इंटरप्ट वन। इसी तरह से पिन नंबर चौदह है, पिन नंबर दो पंद्रह है वो क्या है टाइमर जीरो टाइमर वन। इसी तरह पिन नंबर जो सोलह है, पिन नंबर जो सत्रह है वो रीड राइट और रीड ऑपरेशन है, ठीक है। इस तरह से देखेंगे कि जो पोर्ट नंबर थ्री है उसका आईओ ऑपरेशन में इसका यूज होता ही है, साथ में इसका जो स्पेशल फंक्शन होता है या फिर कहें अल्टरनेट फंक्शन होता है, ठीक है। आईओ पोर्ट की तरह इसको यूज़ करते हैं, साथ ही साथ इसका अल्टरनेट भी फंक्शन ही होता है जिसके लिए इसका यूज़ करते हैं पोर्ट थ्री का, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं जो आपका आर एक्स डी है या फिर टी एक्स डी है, इसका यूज़ कहाँ पे होता है, क्या काम करता है सारी चीज़ें। तो P three point zero pin number दस है आपका, और P three point one pin number आपका कितना है, ग्यारह है। जो आपका टी एक्स डी है उसका यूज़ कहाँ पे करते हैं, सीरियल डेटा कम्युनिकेशन के लिए करते हैं, डेटा को ट्रांसमिट करता है, ट्रांसमिटेड आपका डेटा है, ठीक है, ट्रांसमिट डेटा, इसका फुल फॉर्म ही होता है ट्रांसमिट डेटा। किसके लिए, सीरियल कम्युनिकेशन के लिए। सीरियल कम्युनिकेशन के लिए डेटा का क्या करेगा, ट्रांसफ़र करेगा। <clears throat> इसी तरह से जो आपका आर एक्स डी है वो डेटा को रिसीव करेगा सीरियल कम्युनिकेशन के लिए, ठीक है, सीरियल डेटा कम्युनिकेशन के लिए डेटा को रिसीव करेगा कौन सा पिन, आर एस डी पिन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, the 8051 microcontroller has an inbuilt and UART universal synchronous Receiver transmitter. UART का फुल फॉर्म क्या होता है? Universal asynchronous receiver transmitter to support synchronous serial communication transfer. तो 8051 microcontroller में जो होता है वो आपका अंदर ही इनबिल्ड होता है, क्या यूआरटी होता है इसके अंदर, जिसको सपोर्ट करता है ये सिंक्रोनस सीरियल कम्युनिकेशन ट्रांसफ़र के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं R X D and T X D pin are used by U R T for receiving transmitting serial data. तो आपका जो आर एक्स डी और टी एक्स डी है पिन, वो कौन यूज़ करता है? तो आपका यू आर टी यूज़ करता है, universal asynchronous trans receiver transmitter. इस, यही इसका यूज़ करता है जो पिन नंबर आपका है आर एक्स डी और आर एक्स आपका टी एक्स डी, ठीक है। किस लिए यूज़ करता है? सीरियल डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए या फिर रिसीव करने के लिए, ठीक है, इसका यूज़ करता है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इंटरप्ट। आपका जो पोर्ट आपका थ्री है उसमें जो आपका पी थ्री पॉइंट टू है वो आपका है आई एन टी जीरो और पी थ्री पॉइंट टू है जो आई एन टी वन है, ठीक है, इंटरप्ट जीरो और इंटरप्ट वन। तो पिन नंबर बारह और पिन नंबर तेरह है, ठीक है। तो आई एन टी जीरो क्या है आपका? एक्सटर्नल इंटरप्ट जीरो है, और यहाँ पे जो आपका आई एन टी वन है वो आपका है एक्सटर्नल इंटरप्ट वन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका? These pin are used as external interrupt input pins. तो ये दोनों पिन किसके लिए यूज होते हैं? एक्सटर्नल इनपुट्स, आपके एक्सटर्नल जो इंटरप्ट्स होते हैं इनपुट पिन्स के रूप में इसका यूज किया जाता है। One these pin are activated, जब ये दोनों पिन आपके क्या होते हैं, एक्टिवेटेड होते हैं, इसमें से कोई भी पिन अगर एक्टिवेट होता है तो eight zero five one is interrupted and jump the to vector location for the interrupt. और क्या होता है कि अगर इसमें से कोई भी पिन एक्टिवेट है तो आपका जो microcontroller है वो कुछ समय के लिए अपने ऑपरेशन को रोक, रोक देगा और इसका जो एड्रेस है वो जंप कर जाएगा वेक्टर लोकेशन पे, ठीक है। इंटरप्ट प्रोवाइड कर देगा, इंटरप्ट सिग्नल इसमें चला जाएगा जो microcontroller है, और कुछ समय के लिए जो आपका microcontroller है वो स्टॉप हो जाएगा, अपने ऑपरेशन को रोक देगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका है, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जो आपका टाइमर या फिर काउंटर कहें तो पोर्ट 3.4 और आपका जो पोर्ट 3.5 है, ठीक है। ये होता है आपका टी जीरो और टी वन। टी जीरो क्या होता है? काउंटर जीरो या फिर टाइमर जीरो क्लॉक इनपुट, और टी वन जो होता है आपका काउंटर वन क्लॉक इनपुट। यहाँ पे इन दोनों का काम क्या होता है, in 8051 microcontroller has two sixteen bit timer T zero and T one.
तो आपका 8051 microcontroller में आपका 16 बिट का टाइमर होता है, दो आपका टी वन और टी जीरो, ठीक है, which can be used as a timer and event counter. तो जो टी जीरो है, टी वन है, यही आपका टाइमर की तरह यूज़ किया जाता है और कुछ समय इसमें हम लोग काउंटर की तरह भी इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। कुछ समय ऐसा आता है, कुछ कंडीशन ऐसा आता है जब हम लोग इसको एज ए काउंटर की तरह यूज़ करते हैं, ठीक है। कब करते हैं अभी हम लोग समझ लेते हैं। In timer mode in internal machine cycle are counted. जब हम, जब आपका जो टी जीरो और टी वन है वो टाइमर मोड में होगा तो आपका इंटरनल जो मशीन साइकिल है उसको काउंट करेगा। यहीं पे जब आपका काउंटर मोड में होगा तो एक्सटर्नल मशीन साइकिल का, का को काउंट करेगा, ठीक है। जो आपका एक्सटर्नल आपका मशीन साइकिल है उसको काउंट करेगा। जब आपका टाइमर मोड में होगा तो आपका इंटरनल जो मशीन साइकिल है उसको काउंट करेगा। जब आपका काउंटर मोड में होगा तो आपका एक्सटर्नल जो आपका मशीन साइकिल है उसको काउंट करेगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं port three P three point six and P three point seven. इसमें दो आपके पिन्स हैं, जो आपका रीड है और राइट है, ठीक है। रीड, रीड पे बार है मतलब क्या है, डब्ल्यू आर पे बार है मतलब रीड जो कि एक्टिव लो सिग्नल है, और आर डी पे बार है मतलब राइट रीड, ठीक है। आर डी मतलब रीड, डब्ल्यू आर मतलब राइट, दोनों आपके, आपके बार लगे हुए हैं इस पे, इसका मतलब है एक्टिव लो सिग्नल है, ठीक है। Write to external data memory, तो राइट मतलब क्या होता है, राइट करने के लिए एक्सटर्नल डेटा मेमोरी से राइट करने के लिए डब्ल्यू आर का पिन का यूज़ करेंगे, और रीड करने के लिए एक्सटर्नल डेटा मेमोरी से डेटा को रीड करने के लिए हम लोग आर डी पिन का यूज़ करेंगे जो कि एक्टिव लो पिन होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका, during external memory communication these pins are used as control signal. और जो एक्सटर्नल मेमोरी कम्युनिकेशन के दौरान जो पिन्स हैं, ये जो दोनों पिन्स हैं रीड और राइट जो पिन्स हैं वो कंट्रोल सिग्नल की तरह यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। For read and writing in out of the external memory. External memory के इन और आउट जो आपका इनपुट और आउटपुट जो आपका रीड और राइटिंग ऑपरेशंस है उसके लिए हम लोग control signal as a control signal use करते हैं रीड और राइट को, ठीक है। चलिए ये तो हो गया आपका pin diagram. Pin diagram आपको बहुत अच्छे से सा, सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, कितने पिन्स होते हैं, सारे पिन्स का काम क्या होता है, बहुत सारा कॉन्सेप्ट आपका इस वीडियो में क्लियर हुआ होगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी, सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो lecture में हम लोग Microcontroller के नेक्स्ट टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। बहुत सारा आपका lecture कंप्लीट हो चुका है Microcontroller के बारे में। आप लोग जितना भी देखना चाहते हैं, जो भी आपको समझ में नहीं आ रहा है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा और आपके डाउट्स को क्लियर करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट lecture के साथ। तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद।